तो अभी तो मैं आपको बताऊंगा बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस, लेकिन सिंपल सा प्रोसेस जानने से पहले अगर आपका ईमेल का पासवर्ड आप लोग भूल चुके हैं तो उसको ज़्यादा ट्राई मत कीजिए। यानी कि आप लोग अगर भूल चुके हैं तो हम पासवर्ड चेंज कर रहे हैं, नहीं हो रहा, फिर से हम लोग डाल रहे हैं, नहीं हो रहा, फिर से हम लोग डाल रहे हैं, नहीं हो रहा, तो इस केस में आपका क्या होगा आपको मालूम है? पहले अगर आप लोग फिर से डालते रहते हैं दस पंद्रह बार बीस बार तो आपका गूगल अकाउंट वहाँ से बैन कर दिया जाएगा लगभग दो तीन दिन के लिए, ठीक है। अब दो तीन दिन के लिए जैसे ही आपका अकाउंट बंद कर दीजिएगा तो आप लोग सोचेंगे कि चलो एक बार दस घंटे के बाद फिर से ट्राई कर लेते हैं कि कहीं खुल गया है। तो फिर से अगर आप लोग दस घंटे के बाद फिर से ट्राई करने जाइएगा तो आप लोग फिर से उस टाइम से लेके आप लोग फिर से दो तीन दिन का टाइम जोड़ लीजिए। तो जैसे ही आपका गूगल अकाउंट्स यहाँ पे बंद हो जाता है उसको कम्प्लीटली आपको भूल जाना है, आपको दिमाग से निकाल देना है कि मेरा कोई गूगल अकाउंट था, कोई मेरा जीमेल अकाउंट था, ठीक है। तो लगभग आपको तीन से चार दिन के बाद फिर से आपको उसको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद फिर से आपको ये सारी चीज़ों को कर लेना है, ठीक है। तो आप लोग इन सारी चीज़ों के ऊपर ट्राई कीजिए। चलिए वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करते हैं। तो भैया जी आज के इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं कि आप लोग अपना जीमेल का पासवर्ड को अगर भूल चुके हैं तो उसको किस तरह से फिर से आपको रिकवर करना है। आप लोग दो तीन प्रोसेस कर चुके होंगे, जैसे कि फॉरगेट पासवर्ड, ईमेल में आपका ओटीपी, तो इन सबसे आपका सॉल्यूशन अगर नहीं मिल रहा है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा जहां से आप लोग भी अपना ईमेल का जो पासवर्ड है उसको आप लोग रिकवर कर सकते हैं बहुत ही सिंपल प्रोसेस से। तो चलिए हम लोग सिंपल सा प्रोसेस को देख लेते हैं। तो अभी मैं अपने क्या किया हूँ, लैपटॉप को ओपन कर लिया हूँ और लैपटॉप को ओपन करने के बाद सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, अपना जो क्रोम का ब्राउज़र है उसको हम लोग ओपन कर लेते हैं। और ओपन करने के बाद यहाँ से हम लोग चले जाते हैं जीमेल पे। जीमेल पे यहाँ आपको सिंपली क्या करना है, साइन इन पे क्लिक करना है। और साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है, आपको अपना जो जीमेल है वो आपको यहाँ से LOGIN कर लेना है। तो मैं अपने केस में अपना जीमेल है जो उसको LOGIN कर लेता हूँ। अब यहाँ से मैं इसको LOGIN कर लिया हूँ और LOGIN करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आता है कि इंटर योर पासवर्ड, ठीक है। अब फिलहाल मुझे तो अपना पासवर्ड याद नहीं है, तो उस केस में मुझे क्या करना है, यहाँ से मुझे फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक कर लेना है। सिंपली यही सब प्रोसेस है। अब फॉरगेट पासवर्ड पे जैसे हम लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पे मेरे पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, यानी कि ये वाला मेरे पास एक ऑप्शन आ जाता है। अब ये वाला ऑप्शन क्या होता है, ये ऑप्शन आपको बोलता है कि इससे पहले आपका अगर कोई मोबाइल में आपका ये जो जीमेल है ये LOGIN किया हुआ अगर होगा तो उस केस में क्या होता है कि आपके पास एक पॉपअप आता है, उस पॉपअप को आपको क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो डिजिट का एक नंबर पूछा जाता है, वो आपका यहाँ से और आपके मोबाइल से वो मैच करना चाहिए। अगर वो दोनों मैच हो जाती है तो आपका जीमेल यहाँ से LOGIN हो जाता है। लेकिन ये मेरे पास नहीं है, मेरा कोई भी मोबाइल में कोई भी डिवाइस में मेरा ये जीमेल है ये मेरा LOGIN किया हुआ नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ट्राई अनदर वे पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए मेरे पास क्या हो चुका है, मेरे पास सेकंड केस आ चुका है। और सेकंड केस में क्या होता है कि आप लोग जिस ईमेल को बनाते हैं उस समय आपको एक मोबाइल नंबर पूछा जाता है। उस मोबाइल नंबर को आप लोग उस समय अगर दिए होंगे तो उसमें आपको एक सिक्स डिजिट का ओटीपी जाता है। सिंपली आप लोग उस ओटीपी को आप लोग इंटर करके भी आप लोग अपना जीमेल में फिर से LOGIN हो सकते हैं, आपका ईमेल यहाँ से रिकवर हो जाएगा। लेकिन मेरे पास ये मोबाइल नंबर भी नहीं है, तो उस केस में आपको क्या करना है, फिर से मुझे यहाँ पे क्या करना है, I don't have my phone पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ से क्लिक करने के बाद आपके पास फिर से ये फाइनली ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको बोला जाता है कि आपका जो इंफॉर्मेशन था वो सफिशियंट नहीं दिया गया है, उस केस में यहाँ से आपका ईमेल जो है रिकवर नहीं होगा, ठीक है। इतना सारा प्रोसेस करने के बाद भी आपका अगर जीमेल अकाउंट LOGIN नहीं होता है, रिकवर नहीं होता, तो आपको क्या करना है, यहाँ से आपको पाँच छः बार और इसी तरह से ट्राई करना है। ट्राई करते करते आपके पास एक फिर से एक पॉपअप खुल के आ जाएगा इसी टाइप का, और उसमें आपको बोला जाएगा कि आप लोग एक ऐसा ईमेल को प्रोवाइड कीजिए जो कहीं LOGIN हो और जिससे हम लोग कांटेक्ट कर सके, ठीक है। तो आप लोग को एक ईमेल दे देना है जहां से आपका वो पहले से कहीं LOGIN हो, चाहे वो मोबाइल में चाहे वो कंप्यूटर में, ठीक है। तो वो आपका ईमेल देने के बाद उसमें एक कंफर्मेशन कोड जाता है कि हाँ आपका ये ईमेल सही है या नहीं है। तो उसको कंफर्मेशन करने के लिए आपके पास एक सिक्स डिजिट का फिर से उस पर एक ओटीपी चला जाता है। उस ओटीपी को आपको फिर से यहाँ पे इंटर कर लेना है और इंटर करने के बाद आपको गूगल बोलता है कि आपको 48 घंटे से लेके 3-4 दिन का टाइम लगता है, उसमें आपको एक रीसेट वाला जो है वो आपके पास एक ईमेल आ जाता है आपका उसी ईमेल पे जो आप लोग यहाँ पे प्रोवाइड करवाए थे। तो आपको यहाँ से 3-4 दिन का वेट कर लेना है। 3-4 दिन का वेट करने के बाद आपको गूगल क्या करता है कि एक रीसेट वाला एक पासवर्ड भेज देगा आपके लिंक में, और उस लिंक को आपको ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद आपको फिर से क्या करना है, वहाँ से अपना पासवर्ड को रीसेट कर लेना है। और रीसेट करने के बाद उसी टाइम आप लोग क्या कीजिए, आप लोग एक रिकवरी ईमेल और आप लोग एक रिकवरी फ़ोन नंबर भी प्रोवाइड करवा दीजिए, क्योंकि इन फ्यूचर में मान लीजिए कभी आप लोग अपना मोबाइल नंबर भूल जाते हैं या तो अपना जीमेल को भूल जाते हैं, तो आपको इस केस में आपको रिकवर की सहायता से आप लोग अपने फिर से जीमेल को कहीं भी LOGIN कर सकते हैं। तो इस तरह प्रोसेस करके आप लोग क्या कर सकते हैं, अपने जीमेल को फिर से LOGIN कर सकते हैं।